नमस्कार, बढ़ते कदम के साथ बात हरियाणा की में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड में दसवीं और बारहवीं कक्षा के वार्षिक परिणाम जारी करने से पहले बड़े स्तर के फर्जी slc में गड़बड़ झाला सामने आया है। जी हां, आपको बता दें कि slc यानी कि स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट के गड़बड़ झाला का ये मामला पकड़ा गया है। बोर्ड ने दरअसल फर्जी slc वाले बच्चों का रिजल्ट रोककर गड़बड़ झाला करने वाले गिरोह की सरकार और पुलिस में शिकायत दी है। आपको बता दें कि एक दो दिन में हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड को दसवीं और बारहवीं कक्षा का वार्षिक परिणाम घोषित करना है। हालांकि इससे पहले शिक्षा बोर्ड को कुछ बच्चों द्वारा फर्जी slc देकर परीक्षा देने की सूचना मिली थी, जिसके बाद शिक्षा बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर जगबीर सिंह ने टास्क फोर्स का गठन किया। इस टीम ने भाग दौड़कर यूपी, राजस्थान, पंजाब, झारखंड, उत्तराखंड, गुजरात और चंडीगढ़ के अलावा नेपाल से फर्जी slc जारी होना पाया गया। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर जगबीर सिंह का कहना है कि दसवीं के बयानवे निजी स्कूलों के सात सौ अठहत्तर और आठ सरकारी स्कूलों के चौदह बच्चों की फर्जी slc मिली है। इसी तरह से बारहवीं कक्षा की बात करें तो यहाँ चालीस निजी स्कूलों के तिहत्तर और दस सरकारी स्कूलों के सोलह बच्चों की फर्जी slc मिली है। इसके अलावा परीक्षकों को पहले प्रदेश भर से एक हजार सात सौ इकतालीस बच्चों ने अपनी slc जमा नहीं करवाई है। वहीं दूसरी ओर हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड के चेयरमैन ने आगे कहा है कि फर्जी slc देश के कई प्रदेशों के अलावा एक slc नेपाल से भी जारी हुई है। इस मामले में बच्चे इतने दोषी नहीं हैं, दोषी वो लोग हैं जो गिरोह के रूप में इतने बच्चों की slc बनवा चुके हैं। दसवीं और बारहवीं का वार्षिक परिणाम बीस जून से पहले जारी होगा, लेकिन फर्जी slc देने वाले या slc जमा नहीं करवाने वाले बच्चों का रिजल्ट रोका जाएगा। बढ़ते कदम के साथ बात हरियाणा की में यहीं तक। हम फिर हाजिर होंगे नए विषय के साथ, तब तक आप देखते रहिए ANV News. नमस्कार।